नमस्कार दोस्तों, मैं हूं doctor Jasmeet Ahluwalia, bariatric, metabolic, advanced laparoscopic and laser surgeon. हम लोग बहुत फ्रीक्वेंटली डायबिटीज़ के लिए ऑपरेशन करते हैं, जिसे कि Metabolic Surgery या Diabetes Surgery बोला जाता है। और इस वीडियो में हम बात करेंगे कि डायबिटीज़ के Early Symptoms कैसे पहचानें। डायबिटीज़ बहुत ही कॉमन डिजीज़ है और बहुत ही स्लो प्रोग्रेसिव डिजीज़ है, इसलिए इनिशियल सिम्टम्स पहचानने इसके मुश्किल रहते हैं और बहुत सारे लोगों को कई सालों से डायबिटीज़ होती है और उसके बाद ही वो उन्हें पता चलता है कि उन्हें डायबिटीज़ हो गई है। तो ज़रूरी है कि लोगों को इसके इनिशियल सिम्टम्स के बारे में पता हो ताकि वो जल्दी ही अपना टेस्ट करवाकर डायबिटीज़ को पहचान पाएँ और जितना जल्दी वो इसका इलाज शुरू कर देंगे उतना जल्दी ही उनका कंट्रोल अच्छा होगा और उनके कॉम्प्लिकेशंस कम रहेंगे। तो डायबिटीज़ के कई तरह के इनिशियल सिम्टम्स हो सकते हैं, लेकिन सबसे पहले जानिए कि डायबिटीज़ दो तरह की है, type 1 and type 2। Type 1 usually बच्चों में देखी जाती है और बच्चों में सिम्टम्स पहचानने कुछ मुश्किल रहते हैं। तो इस वीडियो में हम सिर्फ टाइप 2 की बात करेंगे जो कि ज़्यादा कॉमन है और वो कुछ लेट स्टेज या लेट एज में देखी जाती है, यानी एज 30-40 के अराउंड। फैमिली हिस्ट्री का बहुत बड़ा रोल है। अगर आपकी फैमिली में मदर, फादर या कोई सिबलिंग्स डायबिटीज़ के शिकार हैं या इवन उनके पिछली जनरेशन नाना, दादा, दादी, इन सब में या इवन उनके पिछली जनरेशन आपके फोर फादर्स में किसी को डायबिटीज़ टाइप 2 था, तो आप खास ध्यान रखिए कि आपको ये होने का चांसेस काफ़ी ज़्यादा हैं और अपने रेगुलरली सिम्टम्स को मॉनिटर करते रहिए, टेस्ट करवाते रहिए। डायबिटीज़ के सिम्टम्स में बहुत एक कॉमन सिम्टम है यूरिनेशन ज़्यादा होना और प्यास ज़्यादा लगना। यानी कि अगर आपको लग रहा है कि पिछले कुछ दिनों में आपको ज़रूरत से ज़्यादा प्यास लग रही है और आपको यूरिन रूटीन से ज़्यादा पास हो रहा है, इवन रात को भी उठना पड़ रहा है यूरिन पास करने के लिए, तो हो सकता है कि आपको टाइप 2 डायबिटीज़ हो। ये इसलिए होता है क्योंकि डायबिटीज़ में यूरिन में शुगर होने की वजह से यूरिन ज़्यादा बनता है और बॉडी में ज़्यादा फ्लूइड लॉस होने की वजह से आपको ज़्यादा प्यास लगती है। तो इन सिम्टम्स को ध्यान में रखें। इसके साथ अगर आपको ज़्यादा भूख लग रही है, ये सिम्टम हो सकता है डायबिटीज़ का। और भूख लगने के बावजूद भी आपका अगर वज़न कम हो रहा है, यानी अगर आप वेट लॉस करने की कोई ख़ास कोशिश नहीं कर रहे हैं फिर भी अनएक्सप्लेन्ड रीज़न से आपका वेट घटता जा रहा है, तो ये भी एक लक्षण हो सकता है अनकंट्रोल्ड डायबिटीज़ का और आपको ये टेस्ट करवाना चाहिए। इसके बाद अगर डायबिटीज़ कुछ देर तक बढ़ जाए तो कुछ कॉम्प्लिकेशन हो सकती हैं, जैसे दिखने में दिक्कत होना, ब्लर्ड विजन होना, आपके हाथों पैरों में टिंगलिंग सेंसेशन होना, ये भी एक सिम्टम्स हो सकते हैं। और अगर आपको वुंड हीलिंग यानी कोई ज़ख्म हो गया है और वो प्रॉपरली ठीक नहीं हो रहा, जैसे कि हम एक्सपेक्ट करते हैं कि कोई भी ज़ख्म एक रीज़नेबल टाइम में ठीक हो जाना चाहिए, अगर वो नहीं हो रहा है और आपको लग रहा है कि वुंड हीलिंग डिलेड हो रही है, तो वो भी एक सिम्टम हो सकता है डायबिटीज़ का। डायबिटीज़ में ब्लड शुगर ज़्यादा होने की वजह से ब्लड में इन्फेक्शन जल्दी से नहीं जाता और इम्यूनिटी कम होने की वजह से ये इन्फेक्शन और बढ़ता रहता है, इसीलिए वूंड हीलिंग में प्रॉब्लम आती है। फिर मेल्स में फोर स्किन की इन्फेक्शन बार बार होना भी एक सिम्टम हो सकता है डायबिटीज़ का। सो अगर ऐसा हो रहा है तो ये टेस्ट ज़रूर करवाना चाहिए। लेटर स्टेजेस में ड्राई स्किन होने लगती है। सो अगर आपको लग रहा है कि स्किन अनयूजुअली ड्राई है तब भी आपको इसके बारे में सोचना चाहिए। और अगर आपको बहुत ज़्यादा टायर्डनेस लग रही है जो आप अदरवाइज़ एक्सप्लेन नहीं कर पा रहे हैं तो तब भी ये एक लक्षण हो सकता है डायबिटीज़ का। डायबिटीज़ के दो तरह के टेस्ट हैं। एक तो जो हम रूटीन ब्लड शुगर टेस्ट करते हैं, जो हम रैंडमली दिन में किसी टाइम भी कर सकते हैं, या फिर प्रेफरेबली सुबह खाली पेट जिसे हम फास्टिंग ब्लड शुगर कहते हैं वो करना चाहिए। बॉडी में ब्लड शुगर के लेवल्स हमेशा कम या ज़्यादा होते रहते हैं डिपेंडिंग अपॉन कि आपने कितना खाना कब खाया है और आपने फिजिकल एक्टिविटी कितनी की है। सो हो सकता है कि पहले कुछ सालों में ब्लड शुगर जब आप करवा रहे हैं उस समय इसकी रेंज लगभग नॉर्मल आए, बिकॉज इट डिपेंड्स कि आपने उससे कितनी देर पहले खाना खाया था और कितनी फिजिकल एक्टिविटी की थी। सो इसके अलावा एक और टेस्ट है जिसे हम H B A one C के नाम से जानते हैं, जो कि हमारे पिछले तीन महीने की एवरेज शुगर बताता है। तो ये टेस्ट ज़्यादा रिलायबल है। अगर आपको डाउट है तो आप ब्लड शुगर के अलावा H B A one C का टेस्ट करवा सकते हैं, जो लगभग कंफर्मेटरी टेस्ट है कि आपको डायबिटीज़ है या नहीं। सो इन चीज़ों को ध्यान में रखिए और अगर आपको कुछ भी डाउट हो रहा है तो टेस्ट करवाकर डायबिटीज़ को पहचानिए। अगर आप इसे अर्ली डिटेक्ट कर लेंगे तो आप इसका इलाज अच्छे से कर पाएंगे और कॉम्प्लिकेशन से बच पाएंगे। आई होप ये वीडियो देखकर आपके कुछ डाउट्स क्लियर हुए होंगे और आप इस प्रॉब्लम से बेटर लड़ पाएंगे। Thank you.